okay so question number 7 देखते है question number 7 क्या क्या रहा है कि if a is equal to 3 1 2 0 b is equal to 1 1 0 4 then show that first part क्या रहा है कि a into the identity matrix is equal to a a यहां पर क्या है कि a हम इसको देखते हैं हम लेते हैं left hand side को left hand side में हमारे पास है a with the identity matrix of order 2 ठीक है अब यह जो identity matrix of the order 2 मैं कहे रहा हूं basically यह क्या चीज़ है यह क्या चीज़ है यह क्या चीज़ है यह identity matrix है यानि 1 0 0 1 हमारे इसके बारे में ज्यों है detail से पढ़ चुके हैं एक ऐसा identity matrix जिसका order क्या हो two by two हो तो उसको हम कहते है identity matrix of the order 2 ठीक होगे so हम क्या करेंगे हम multiply करेंगे a को with the identity matrix so let's see हम लिखेंगे एक जगह पर a की वह रिपूट कर ले a का matrix पूट कर ले 3 1 2 0 into identity matrix जो कि किसकी क्वाल है of the order 2 है so 1 0 0 1 अब इसको solve करते हैं इसको तोड़ा से जो है इसकी तोड़ी से detail लिखते है so हम लिखेंगे के हम लिखेंगे के 3 1s a 3 3 1s a 3 plus 1 0s a 0 then 3 0 0 1 1 2 1s a 2 0 प्रोट प्रोट ले 0 0 2 x 0 0 मुट्रोट ले 1 0 क्या स्के को रहा है 3 plus 0 3 0 plus 1 1 2 plus 0 2 0 plus 0 0 और इसको अगर हम तोड़ा सा मजीद देख लेए तो यह इसकी किसकी क्वाल हुआ यह क्वाल हुआ A के So in other words, identity matrix को अगर आप multiply करोगे किसी भी matrix के साथ तो आंसर क्या होगा? दुबारा वही matrix होगा इसी तरह part number 2 जो है वो कह रहे है कि A B the whole transpose is equal to B transpose into A transpose So पहले मैं यहां से जो है A B उठाता हूँ यहां से मैं A B उठाता हूँ So basically हम क्या करेंगे? इसको solve करने के लिए हम करेंगे कि हम करेंगे left side लेंगे पहले left side क्या है हमारे पास A B the whole transpose So solve कैसे करेंगे इसको? कि पहले हम find करेंगे A multiplied by B जो A multiplied by B हमारे पास आएगा हम क्या करेंगे? कि उसका transpose लेंगे तो क्या find हो जाएगा? A B the whole transpose find हो जाएगा ठीक हो गया? So फेरे हम find करेंगे A B हम पहले find करेंगे A multiplied by B A क्या है हमारे पास? A हमारे पास है 3 1 2 0 3 1 2 0 और B क्या है हमारे पास? B देखते हैं जरा B हमारे पास है 1 1 0 4 1 1 0 4 अब इन दोनों को आपस में क्या करना है? multiply कर लगे हैं So 3 1s are 3 plus 1 0s are 0 3 1s are 3, 1 4s are 4 2 1s are 2 plus 0 multiplied by 0, 0 2 1s are 2 plus 0 multiplied by 4, 0 मजी स्वाफ करते हैं इसको तो मारे पास हाए अगर 3 plus 0, 3 3 plus 4, 7 2 plus 0, 2 2 plus 0, 2 ये मारे पास हाए क्या चीज? A, B अब हम क्या करेंगे? इस A, B का transpose लेंगे So transpose भी हम देख चुके थे क्या हम transpose किसे लेते हैं? कि अगर आपके पास क्वी भी matrix हो, आप उसके rows को जो है column में convert कर लो या column को rows में convert कर लो तो आपके पास क्या होगा? उस matrix का transpose find हो जाएगा So हम यह आप लिखेंगे A, B transpose is equal to First row है इसको first column में convert करते हैं तो 37 को लिखता हूँ 37 Second row को second column 22 यह हमारे पास हुआ A, B transpose इसको मैं करता हूँ equation number 1 अब मैं solve करता हूँ right inside को right inside मेरे पास क्या है? B transpose into A transpose तो पहरे मैंने क्या करना है यहापर? पहरे हम यहापर नहीं सरकरना होगा पहरे हम B transpose find कर लेंगे पिर उसके बाद A transpose find कर लेंगे पिर इन दोनों को अपस में multiply कर लेंगे पिर A transpose और B transpose को अपस में multiply कर लेंगे तो पहरे find करते हैं B transpose यहां पर मैं रिखता हूँ B transpose ठीक है एक साथ कर लेते हैं आम लिखेंगे यहां पर राइएंड साइड इस इक्वल टू राइएंड साइड इस इक्वल टू B transpose इंटू A transpose और B transpose जो है वो इक्वल है किसी के इसके लिए मैट्रिक्स भी है तो हमारे पास होगा 1 1 0 4 और उसके बाद सॉरी हमने क्या करना है कि इसके transpose लिखना होगा तो हम यहां पर इसके साथ T लिखता हूँ मैं कि अभी तक मैंने transpose अपलाई नहीं किया है बरकि मैं अभी transpose अपलाई कर रहा हूँ इंटू A transpose यह हमारे पास क्या है यह मैट्रिक्स है तो हम लिखेंगे 3 1 2 0 इसके पर मैं आप चोटी सी T लिखता हूँ जिसका मतब यह है कि मैंने आभी T जो है transpose जो है वो अपलाई करना है तो मैं लिखूंगा इस matrix का transpose क्या होगा कि 1st row को 1st column में बना ले और convert कर ले तो हमारे पास आएगा 1 1 को मैं क्या करूंगा 1 1 फिर 0 4 को मैं करते है 0 4 इंटू 3 1 को मतब 1st row को 1st column 2nd row को 2nd column में convert कर लेते हैं now we have to multiply them अब इंको multiply करते हैं multiply कैसे करेंगे 1 3 is a 3 plus 0 multiplied by 1 0 सितरा 1 2 is a 2 0 multiplied by 0 0 1 3 is a 3 plus 4 1 is a 4 1 2 is a 2 plus 4 0 0 इसको मजीद स्वाफ करते हैं तो हमारे पास आएगा 3, 2, 7, 2 छीक है यह हमारे पास आएग क्या चीज़ B transpose into A transpose इसको हम equation number 2 का नाम देंगे अब हमने देखना है कि equation number 2 equation number 1 जो है अपस में same है या नहीं 3, 2, 7, 2 यहाँ पर क्या है 3, 2, 7, 2 so हम लिकेंगे हम लिकेंगे from equation 1 and 2 from equation number 1 and 2 it is clear that it is clear that AB the whole transpose is equal to B transpose into A transpose okay